दोस्तों, अगर सपने सच्चे हो और आप में उन्हें पूरा करने का जज्बा हो तो फिर उन सपनों को पूरा होने से कोई भी रोक नहीं सकता। और इस बात को साबित कर दिखाया है बॉलीवुड एक्टर k.k. Goswami ने। केके का कद महज तीन फीट है, लेकिन अपने जीवन में संघर्ष करने के बाद इन्होंने बॉलीवुड में जिन ऊंचाइयों को छुआ है वह बेहद ही हैरान कर देने वाला और तारीफ करने वाला है। और आज k.k. Goswami को बॉलीवुड इंडस्ट्री में किसी पहचान की ज़रूरत नहीं है। लेकिन दोस्तों, आप सब k.k. Goswami के बारे में तो सब जानते हैं, पर क्या आप इनकी पत्नी के बारे में जानते हैं कि वह कौन है, क्या करती है और कैसी दिखती है? अगर आप भी इन सभी बातों को जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहे। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री के दमदार कलाकार के लिए हमारी इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। बिहार के मुजफ्फरपुर में 1973 में एक ऐसे कलाकार का जन्म हुआ जिसने अपने दम पर लोगों के दिल में अपनी एक जगह बनाई और नाम है इनका k.k. Goswami. बिहार के एक छोटे से गांव से लेकर मुंबई तक का सफ़र इनका आसान नहीं था। इस दौरान इन्हें कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ा, जिसमें सबसे बड़ी परेशानी इनकी हाइट थी। इनकी लंबाई तीन फीट के करीब है, पर इनकी हाइट इनके लिए परेशानी तो बनी मगर परेशान ना कर सकी। इन्होंने अपने लिए खुद रास्ता बनाया। मेहनत और जिंदगी से लड़ने की जुनून ने इन्हें आज सिनेमा इंडस्ट्री में उस मुकाम तक पहुंचा दिया जिसके यह असली हकदार थे। टीवी से लेकर सिनेमा तक k.k. Goswami का सफ़र काफ़ी शानदार रहा। इन्होंने 2001 में बच्चों के बीच लोकप्रिय धारावाहिक जूनियर जी में बोना का किरदार किया था, जिसके बाद इन्होंने विकराल और gabral, सीआईडी, चक्रवर्ती सम्राट अशोक जैसे धारावाहिक इनकी अदाकारी के गवाह है। इनका सफ़र टीवी से होकर आज सिनेमा तक है। बॉलीवुड तो बॉलीवुड, भोजपुरी सिनेमा इंडस्ट्री में भी इनके अपने फॉलोवर्स हैं जो इन्हें बेहद पसंद करते हैं। कई भोजपुरी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में उनकी मौजूदगी ने फिल्म को बेहतरीन बना दिया। और आज k.k. Goswami बॉलीवुड इंडस्ट्री के एक जाने माने अभिनेता है, जिन्होंने अपनी कमी को कमी न बना करके अपनी पहचान बना ली। लेकिन अगर बात की जाए इस दमदार अभिनेता की पत्नी की, तो इनकी पत्नी का नाम पिंकू गोस्वामी है। आपको बता दें कि k.k. Goswami को देखने के बाद पिंकू के घर वालों ने लड़की दिखाना तो दूर शादी के लिए भी मना कर दिया था, जिसके बाद काफ़ी मेहनत करने के बाद पिंकू गोस्वामी ने अपने घर वालों को राज़ी किया और इन दोनों की शादी हुई। और आज k.k. Goswami का एक छोटा बेटा है और आज यह दोनों अपनी ज़िंदगी में काफ़ी खुश है। तो दोस्तों, आपको k.k. Goswami और पिंकू गोस्वामी की जोड़ी कैसी लगी? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी अच्छी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।